Dashboard डेवलपमेंट के महल बनाने के सफर में हमने जब स्टार्ट किया था ये प्लेलिस्ट, तो आपने देखा होगा जिन्होंने स्टार्टिंग से फॉलो किया है प्लेलिस्ट को, बहुत छोटी-छोटी बारीकी से हमने चीजों को सीखा। एक एक फॉर्म कंट्रोल लगाना मैंने सिखाया। उसके बाद हमने छोटे-छोटे मिनी dashboard बनाना सीखा। अब टाइम आ गया है उस छोटे-छोटे मिनी dashboard से आगे निकल के इसको एक महल का रूप देने का। तो उसी सफर में आज आप लोगों के सामने मैं इंट्रोड्यूस करने जा रहा हूं KPI dashboard. We are talking about the key performance indicator, बहुत ज्यादा यूजफुल dashboard में से एक जिसका नाम है KPI dashboard. तो आगे चलते हैं वीडियो में और आगाज करते हैं इस KPI dashboard को। साथ के साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आपसे शेयर करना चाहूंगा कि dashboard डेवलपमेंट में मैक्सिमम रोल मेरा होगा। यहां पे आपको मैं एक एक स्टेप बिल्कुल स्क्रैच से एक एक चीज करके दिखाऊंगा, ठीक है। आपको बहुत पेशेंस से देखना है, उसे सीखना है, उसे फॉलो करना है और खुद से प्रैक्टिस करनी है, एक नहीं कई बार। तो देर किस बात का, इंट्रोड्यूस करता हूं आप लोगों के सामने मैं KPI dashboard. साथ के साथ आप लोगों से एक और गुजारिश है, अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज उसको सब्सक्राइब कीजिए। थोड़ा सा मोटिवेशन तो मुझे भी चाहिए। सब्सक्राइब कीजिए, आपको मैं यकीन दिलाता हूं इस सब्सक्रिप्शन के साथ कुछ न कुछ नया और बेहतरीन सिखाने की कोशिश करूंगा हमेशा के लिए। सबसे ज्यादा नेसेसरी और साथ के साथ यूजफुल dashboard में से एक जो सबसे ज्यादा यूज होता है वो है आपका KPI dashboard. KPI stands for key performance indicator, नाम से ही परफॉर्मेंस रिपोर्ट की जब बात करेंगे तो हम KPI की बात करेंगे। तो आज आप लोगों का स्वागत करता हूं KPI dashboard के पार्ट वन में। ये पार्ट वन क्यों पहले ही बोल दिया, क्योंकि ये एक वीडियो में खत्म होने वाला टॉपिक नहीं है, तो कम से कम दो वीडियो तो बनेंगे बनेंगे इसके, ठीक है। अब मैं एक एक करके step by step आज से मैं आप लोगों को ये KPI सिखाने जा रहा हूं। आप लोगों को ध्यान से step by step सारा देखना है और साथ के साथ खुद कर करके देखना है, क्योंकि अगर आप वीडियो देख तक के सीमित रह गए तो मैं आपको गारंटी दे रहा हूं नहीं आएगा, ठीक है। आएगा कब? जब आप उसको वीडियो देखिए, पॉज कीजिए, फिर खुद से बनाइए, इस तरीके से। तो आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप लोग सच में अच्छा कुछ सीखना चाहते हो तो इसकी प्रैक्टिस करना मैं बहुत आराम आराम से कराने की कोशिश करूंगा। ये नहीं कि बस निपटा दिया, निपटाने वाला काम मुझे करना नहीं आता, ठीक है। तो मैं अपने हिसाब से अपना बेस्ट देने की कोशिश करता हूं किसी भी वीडियो में, आप लोगों को समझ में आता होगा ऐसा मैं उम्मीद करता हूं। अब इस dashboard के पहले थीम को समझिए, मैं पहले एक्सप्लेन कर देता हूं कि हम लोग आगे क्या-क्या करने वाले हैं। यहां पे तीन रेडियो बटन बने हुए हैं जिसमें लिखा है फाइनेंस, मतलब ये डिपार्टमेंट की बात कर रहा होगा, फाइनेंस, ऑपरेशन और एचआर, ये तीन डिपार्टमेंट हैं। इस डिपार्टमेंट वाइज अब रिपोर्ट की बात करेंगे तो डिपार्टमेंट में कौन होगा, एम्प्लॉय होगा ना। तो पहले जिस डिपार्टमेंट पे मैं क्लिक करूं तो यहां पे क्लिक किया तो यहां पे देखिए उसके एम्प्लॉय का लिस्ट आ गया आपके सामने, आ गया। उसी तरीके से ऑपरेशन पे क्लिक किया तो ये ऑपरेशन वाले डिपार्टमेंट का सारे आ गया। उसी तरीके से अगर मैंने एचआर पे क्लिक किया तो ये एचआर डिपार्टमेंट का लिस्ट। ये आपका पहला काम होगा dashboard का कि जब यहां पे आप एक रेडियो बटन बनाएं और ऑप्शन बटन जिसको बोलते हैं, और उस ऑप्शन बटन पे क्लिक करने के बाद उसके एम्प्लॉय का लिस्ट दिखना चाहिए। ये हो गया हमारा पहला काम। अब एम्प्लॉय का लिस्ट आ जाने के बाद इसमें से जो लिस्ट मैं सेलेक्ट करूं, जैसे कि अर्जुन, तो ये अर्जुन का रिकॉर्ड इधर देखिए, प्योर डायनामिक है ये। इस पे क्लिक करने के बाद आप कंप्लीट रिपोर्ट देख पाएंगे इस एम्प्लॉय का। तो अभी हम पार्ट वन में बात करेंगे employee wise details, employee wise, ठीक है। उसके बाद फिर डिपार्टमेंट वाइज भी आएगा और बहुत सारी चीजें जोड़ेंगे। तो मैं बहुत छोटे-छोटे करके चीजें जोड़ूंगा, ठीक है, इकट्ठे सारा कर दूंगा, नहीं आएगा समझ। आज के वीडियो में पहला काम है हमारा एम्प्लॉय वाइज डिटेल्स बनाने की कोशिश करूंगा मैं, और स्टेप बाय स्टेप चीजें मैं ऐड करूंगा। आप देखिए, ये रहा आपके सामने सोर्स डेटा जिसको हम एनालाइज करके KPI बनाने की कोशिश करेंगे। तो सोर्स डेटा में आपको पहले मैं दिखा देता हूं क्या क्या हमारे पास। हमारे पास तीन डिपार्टमेंट है, एक फिनेंस डिपार्टमेंट का एम्प्लॉय डिटेल्स और उसका 2001 से लेके 2030 तक का डेटा रखा हुआ है, ठीक, पहली बात। दूसरा डिपार्टमेंट है ऑपरेशन, उसका कंप्लीट रिकॉर्ड रखा हुआ है, और तीसरा डिपार्टमेंट है एचआर, उनका कंप्लीट रिकॉर्ड रखा हुआ है। दैट मींस हमारे पास तीन डिपार्टमेंट है। ये हमारा रॉ डेटा है, ठीक है। इसके बेस पे हम लोग dashboard बनाना स्टार्ट करते हैं। अब देखिए, मैंने एक नया सीट ले लिया यहां पे और इसका नाम कर दिया dashboard. स्टेप नंबर वन में क्या कर रहा हूं मैं, वहां से सीखना स्टार्ट कीजिए आप। इंसर्ट टैब में गया और यहां से मैं एक कुछ भी ले लीजिए, स्क्वायर टैब का कुछ भी ले लेता हूं, ये बड़े आराम से देखिएगा, यहां पे ले लेता हूं, ठीक है, ये ले लिया। सेव फिल कर देता हूं, कोई अलग कलर कर देते हैं, और शेप आउटलाइन, नो आउटलाइन, थोड़ा बढ़िया लगेगा देखने में। dashboard का मतलब क्या, थोड़ा सा डिजाइन बढ़िया से करेंगे ना उसको। अब हमें चाहिए ऑप्शन बटन, उसके लिए हम जाएंगे डेवलपर टैब में गए, इंसर्ट में चले जाइए और यहां से हम लेंगे अब ऑप्शन बटन, ये रहा, ठीक है। ये एक फॉर्म कंट्रोल ले लिया, यहां पे एक इसी की कॉपी और दो बार और पेस्ट कर दिया मैंने। एडिट में गया, इसका नाम चेंज कर दिया गया, यहां पे था फिनेंस। इतना काम कर लिया आपने। अब क्या करते हैं, इन तीनों को एक साथ सेलेक्ट कर दे रहा हूं मैं, कंट्रोल प्रेस करके मैंने एक साथ सेलेक्ट कर लिया और इसके फॉर्मेट में चले जाइए और यहां से क्या कर दीजिए, जो भी आपको सेव फिल लेना है उसको फिल कर दीजिए, ठीक है। ये तीन डिपार्टमेंट आपने बना लिया, तीनों रेडियो बटन बना लिया है। अब चलते हैं इस रॉ डेटा पे और जितने भी डिपार्टमेंट का नाम है उन सब का नेमिंग रेंज देना है। तो इसको सेलेक्ट किया गया और आपने इसका नाम कर दिया फिनेंस, ठीक है। इसको सेलेक्ट किया, फिर इसका नाम कर दिया आपने ऑपरेशन, और लास्ट वाले को सिलेक्ट करके उसका नाम कर दिया आपने एचआर, सेलेक्ट, और इसका नाम कर दिया आपने एचआर। उन तीनों डिपार्टमेंट के एम्प्लॉय का नेमिंग रेंज दे देने के बाद अगर मैं इस फाइनेंस पे क्लिक करूं तो जो फाइनेंस का जो एम्प्लॉय है उसका रिकॉर्ड यहां पे आए, एम्प्लॉय लिस्ट आ जाए। यहां पे ऑपरेशन पे क्लिक करूं तो ऑपरेशन का, और एचआर पे क्लिक करूं तो एचआर का। अब अगला स्टेप में क्या करेंगे, यहीं पे फिर से चलते हैं इंसर्ट में, और यहां से ये ले लिया, शेप्स ले लिया, और यहां पे एक शेप्स और ले लिया, क्योंकि यहां पे हमें एम्प्लॉय का लिस्ट चाहिए होगा। इंसर्ट में जाइए और यहां से ले लिया टेक्स्ट बॉक्स, टेक्स्ट ले लिया और यहां पे मैंने लिख दिया एम्प्लॉय नेम, ये हमें चाहिए होगा। उसके बाद हमें चाहिए इनका नाम यहाँ, तो यहाँ पे एम्प्लॉय का नाम लेने के लिए मैं ड्रॉप डाउन लगा रहा हूं। ड्रॉप डाउन मतलब कॉम्बो बॉक्स। फिर से कहां जाएंगे, डेवलपर टैब में गए और यहां से लीजिए कॉम्बो बॉक्स, ये रहा, इंसर्ट में जाइए, ये ले लीजिए कॉम्बो बॉक्स और यहां से कॉम्बो बॉक्स ड्रॉ कर दीजिए। देख लीजिए, कर दिया आपने ड्रॉ। अब ये कॉम्बो बॉक्स ड्रॉ कर देने के बाद ये कॉम्बो बॉक्स जो अभी हमारा है ये तो अभी बेचारा है, बेचारा इस सेंस में कि यहाँ पे तो रिकॉर्ड थोड़ी अभी आया होगा, ठीक। अब रिकॉर्ड को पॉपुलेट कराने के लिए मैं काम करने जा रहा हूं, वो देखिए। और अब ये आपका जो फाइनेंस, ऑपरेशन और एचआर जो ऑप्शन बटन है ये काम करे, उसके लिए क्या करना होगा, इस फाइनेंस पे राइट क्लिक किया, फॉर्मेट कंट्रोल पे गए और ये कंट्रोल है ना, यहां पे कर देना चेक और सेल को किसी सेल से लिंक कर देना। ए वन से मैंने इसको लिंक करके ओके कर दिया, ठीक है। अब इसका बेनिफिट, बेनिफिट ये है कि जब मैं फाइनेंस पे क्लिक करूंगा तो उसको पोजीशन बताएगा वो वन, ऑपरेशन पे क्लिक करूंगा तो टू और एचआर पे क्लिक करूंगा तो थ्री, बता देना वन टू थ्री। अब अगला काम क्या चाहते हैं हम, इस फाइनेंस पे जब मैं क्लिक करूं तो ये यहां पे एम्प्लॉय का लिस्ट आ जाए, है ना, किसका, फाइनेंस का। ऑपरेशन पे क्लिक करूं तो ऑपरेशन का, एचआर पे क्लिक करूं तो एचआर का। अगला काम, यहां पे एक छोटा सा फॉर्मूला लगाइए, इक्वल टू चूज। अब मांग रहा है आपसे इंडेक्स नंबर, तो ये अभी अभी जो फाइनेंस के लिए ये पोजीशन जो है ये मेरे लिए क्या बन गया, इंडेक्स नंबर। मतलब वन का मतलब क्या, पहले पोजीशन पे आप क्या चाहते हो, दूसरे पोजीशन पे क्या चाहते हो और तीसरे पोजीशन पे क्या चाहते हो। तो हम क्या चाहते हैं, पहले पोजीशन पे, यहां आपने ले लिया ना ए वन, ठीक है, ले लेने के बाद comma value one, value two, value three. तो अभी अभी मैंने क्या रखा था, नेमिंग रेंज रखा था डिपार्टमेंट का, क्या, ऑपरेशन, फाइनेंस और एचआर, यहां पास। अब आपको क्या करना है, यहां पे सबसे पहले नंबर पे हमें चाहिए फाइनेंस, ये रहा नेमिंग रेंज दिया था। दूसरे पे हमें चाहिए ऑपरेशन और तीसरे पे हमें चाहिए होगा एचआर। आपने चूज पास किया, ये पास कर दिया आपने और एंटर प्रेस।
आ गया। अब आप क्या कीजिए, इसको कॉपी कीजिए, ठीक है, कॉपी कर लिया, फॉर्मूला टैब में गए, डिफाइन नेम पे चले जाइए और यहां पे एक नाम डिफाइन कर दीजिए एम्प्लॉय नेम, ईएमपी नेम, और ये जो फॉर्मूला भी आपने कॉपी किया यहां पे इक्वल टू पास और यहां पेस्ट, ओके कर दीजिए, ठीक है। ये जो फॉर्मूला था आपने उसको डायनामिक बनाने की कोशिश की है, आपने नेमिंग रेंज दिया है, ठीक, उसके रेफरेंस को पास किया है। अब, अब आप इस पे क्लिक कीजिए, इस लिस्ट पे फॉर्मेट कंट्रोल पे जाइए और यहां पे कंट्रोल जहां है, जहां इनपुट रेंज मांग रहा है, यहां पे आपको वो नाम पास करना है जो अभी आपने नेमिंग रेंज रखा था। कौन सा वाला? जो आपने इस फॉर्मूला के लिए नेमिंग रेंज रखा था, जो चूज को कॉपी करके आपने वहां पे नेमिंग रेंज दिया था। अब आप क्या करेंगे, यहां पे रखिए ईएमपी नेम, तो ईएमपी नेम के अंदर जो डेटा होगा वो आ जाएगा ना इसके अंदर, और इसको किसी सेल से लिंक करा देते हैं यहां, ठीक है, थ्री डी सेटिंग और ओके। और अब जरा चेक करके देखें फिनेंस, तो इस पे जरा क्लिक करके देखिए तो आ गया। उसी तरीके से ऑपरेशन, तो ऑपरेशन कहां से, ऑपरेशन का डेटा उठ कर आ रहा होगा, यहां देख लीजिए, ठीक है। उसी तरीके से एचआर, तो ये एचआर का डेटा आ रहा। इतना काम बिल्कुल ध्यान से कर लिया। इतना काम जब आप कर लेना उसके बाद एक स्टेप और आगे बढ़ते हैं। अब मैं चाहता हूं कि फिनेंस पे जब मैं क्लिक करूं तो फिनेंस में से जिस एम्प्लॉय पे क्लिक करता हूं, यहां पे जैसे मैंने श्रीकांत को सेलेक्ट किया तो श्रीकांत को सेलेक्ट किया तो ये श्रीकांत मुझे यहां डिस्प्ले चाहिए, यहां, ठीक है। वो फिनेंस डिपार्टमेंट उसका जो एम्प्लॉय लूं वो मुझे वहां पॉपुलेट होके चाहिए। ये काम करने के लिए मैं क्या करूंगा, कर्सर यहां रखा, यहां पे पास करूंगा मैं चूज, ठीक है, चूज, और चूज को क्या चाहिए होगा, इंडेक्स नंबर, ठीक है। तो इंडेक्स नंबर में मैं क्या पास कर दूं, यहां पे पास करूंगा इंडेक्स नंबर में ये फ्रिज, ठीक है, पोजीशन वन मतलब फिनेंस, तो फिनेंस का अब बात कर रहा है वैल्यू वन, तो कॉमा वैल्यू वन जहां मांग रहा है यहां पे अब स्टैटिक बात नहीं रहा, अब हो गया डायनामिक, यहां पे पास करेंगे ऑफसेट। अब बात किसकी, रेफरेंस की, तो रेफरेंस कहां पे मिलेगा इसको, यहां मिलेगा ए टू, ये हो गया इसका रेफरेंस, कॉमा रो नंबर, तो रो नंबर की बात जब कह रहा है तो अब आप आ जाइए अपने dashboard पे और रो नंबर में पास कर दीजिए comma B one, row number B one comma zero. क्या फायदा हुआ खुद से देखिए, आपने इसको ऑफसेट के जरिए बताया कि आपको कौन से रो से नाम उठाना है, तो जहां पे उसको रिलेटिव पोजीशन मिलेगा, जहां पे ये नाइन, नाइन का मतलब जितेंद्र कुमार लेकर आएगा, ठीक है। अब ये तो अभी आपने एक टेबल की बात की है, अब आप क्या कीजिए, कॉमा प्रेस कीजिए, इसी को कॉपी करें, ये काम तीनों टेबल के लिए करना होगा, कॉपी और यहां पे पेस्ट एक बार, कॉमा फिर से पेस्ट, ठीक है, और ब्रैकेट बंद और एंटर।
जितेंद्र कुमार तो आ गया, लेकिन अभी दूसरे टेबल से वैल्यू उठ के नहीं आएगा अगर ऑपरेशन पे क्लिक करोगे तो, ठीक है, वही रहेगा। इसके लिए क्या करना होगा आपको, यहां पे आप जितेंद्र कुमार वाला रेफरेंस कौन सा था, फाइनेंस का ए टू था ना, आपको कुछ नहीं करना है, रेफरेंस चेंज करना है। ये ए टू है तो नेक्स्ट रेफरेंस देखिए कहां पर रखा हुआ है, इस पे जाइए, ये पहला एम्प्लॉय नेम इस पे था ना ए टू पे, ये कौन सा है ए पंद्रह पे, और तीसरा कौन सा है ए ट्वेंटी एट। अपने डेटा पे आ जाइए, यहां पे लगा दीजिए ए टू के बाद ए फिफ्टीन, पंद्रह और ए ट्वेंटी एट, बस ये चेंज कर देना आप। आपके डेटाबेस में जितना रिकॉर्ड हो वो वाला आप रिकॉर्ड, वो अपने हिसाब से देख लेना, ठीक है। आपने रेफरेंस वहां रखा जिससे कि वो डायनामिक हो सके। अब एंटर प्रेस कीजिए, ठीक है। यहां फाइनेंस तो जितेंद्र कुमार, कृतिका, ये देखिए ऑपरेशन लीजिए तो यहां पे जाइए, देख लीजिए आ गया ना, ये देखिए, ठीक है। एचआर तो यहां पे जाइए, नाम पॉपुलेट कराने के बाद यहां चाहिए मुझे ईयर, ठीक है, यहां पे ईयर चाहिए, कौन सा ईयर, वो जो है ना दो हज़ार एक से दो हज़ार तीस तक की बात कर रहा हूं मैं, वो वाला ईयर, ईयर मुझे अब यहां पे लेके आना है। अब यहां पे ईयर को पॉपुलेट कराने के लिए हमें एक काम पहले और करना होगा, पहले वो काम कर लेते हैं। यहां पे इंसर्ट टैब में गया और यहां से फिर से शेप्स ले लिया, कौन सा ये वाला ले लेते हैं, और यहां पे ऐसे शेप, ठीक है। इसके बाद अब आप फिर से जाइए डेवलपर टैब में और इंसर्ट पे गया और अब आपने यहां से लिया, ये देखिए ये क्या ले रहा हूं मैं, स्क्रॉल बार। आपको एक ही dashboard के अंदर बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। यहां ले लिया आपने स्क्रॉल बार। अब ये स्क्रॉल बार ले लेने के बाद अभी तो ये खाली है, कुछ भी नहीं है इसमें, इसके अंदर वैल्यू भी तो असाइन करना है, वो कैसे असाइन करना है वो देखिए। इस पे राइट क्लिक करेंगे, ठीक है, फॉर्मेट कंट्रोल पे जाइए, कंट्रोल पे जाइए और यहां पे ले लीजिए करंट वैल्यू जीरो, मिनिमम वैल्यू जीरो और मैक्सिमम ले लीजिए थर्टी। क्यों, हमारा दो हज़ार एक से दो हज़ार तीस तक है, थर्टी। उसको किसी सेल से लिंक कराना होगा, मैं इस सेल से फिर लिंक करा रहा हूं और प्रेस कर दिया ओके, ठीक है। इसका फायदा क्या होगा देखिए, एक एक करके इंक्रीमेंट होगा, उधर देखिए है ना, एक दो तीन चार पांच करके आने लगा। अब क्यों कर रहा हूं आपको पता चलेगा अभी। अब यहां पे मुझे ईयर चाहिए और साथ के साथ वो ईयर इससे कनेक्टेड होना चाहिए, ये भी याद रहे। तो कैसे यूज करेंगे वो देखिए, इक्वल टू पास कीजिए और यहां पे पास कीजिए ऑफसेट, ठीक है। अगेन मांग रहे हैं आपसे रेफरेंस, कहां पे चले जाएंगे यहां, और रेफरेंस में कर सकते देंगे हम कहां जाके, ए वन पे, ठीक है।
ये हो गया आपका रेफरेंस, कर्सर मैंने रख दिया रेफरेंस यहां, कॉमा, अब आपसे मांग रहा है रो नंबर, रो, तो रो में मैंने पास किया वन, कहां पे आ गए, ईएमपी नेम वाले पे आ गए, हमें ये ईयर ही तो चाहिए, कॉमा, अब उसको क्या चाहिए, कॉलम्स, तो यहां पे पास कर दीजिए आप कॉलम। अब कॉलम को क्या चाहिए, रेफरेंस, तो रेफरेंस को दे देते हैं हमें पहले कॉलम कौन से चाहिए, ऑफसेट पास किया है तो ऑफसेट के हिसाब से जीरो कॉलम ये और 2001 किसमें रखा हुआ है, 2001 वन कॉलम रखा है ना, देखो जीरो कॉलम ए वाला और बी कॉलम कौन सा है, पहला कॉलम। तो अगर मैं यहाँ पे कॉलम में पास कर दूं ए वन, ए कॉलम मान के चलते A one A two A three कुछ भी ए कॉलम, तो मैंने कॉलम में पास कर दिया ए, ए वन, तो ए वन का मतलब क्या हो गया, यहाँ पे कॉलम नंबर अभी क्या आ रहा होगा, यहाँ आ रहा होगा वन, तो कॉलम में वन आने का मतलब क्या, ऑफसेट के नजर में क्या हो गया, जीरो कॉलम पहला और दूसरा कॉलम हो गया उसके नजर में, किसके नजर में, ऑफसेट के नजर में। ब्रैकेट कीजिए बंद और एंटर, ये आ गया। अब इसको कर लीजिए यहां से यहां तक कॉपी, कॉपी कर लिया आपने, 2001 2 3 4 5 6 हो गया। लेकिन अब इसमें समस्या है, अभी इसमें समस्या ये है, अब यहां देखिए ये ईयर तो आ गया पॉपुलेट हो गया, लेकिन इसका इससे कोई लेना देना नहीं है। अभी हमें तो पहले लेना देना कराना है, है ना। तो क्या करेंगे, अब इन दोनों को परिणय सूत्र पे बांधने का टाइम आ गया है। कैसे बांधेंगे वो देखिए। अब वो दोनों को एक साथ कंबाइन करने के लिए क्या करेंगे, इस पे कर्सर रखिए और यहां पे पास कीजिए प्लस और इस सेल से इसको कनेक्ट कर दीजिए, फ्रिज, एंटर मारिए तो अब आ गया ना 2017, ये लीजिए, ये लीजिए, ठीक है। अब आप इसको देखिए तो जरा मूव करके, ये देखिए सही चल रहा है, ठीक है। इसको लिंक कर लेने के बाद एक काम और कर लेते हैं, और जब कितना काम कर ही लिया तो अब क्या चाहिए हमें, रोहित कुमार का यहाँ पे रिकॉर्ड पॉपुलेट भी कराना है। तो कैसे कराएंगे, इक्वल टू वी लुकअप, कोई भी फॉर्मूला आज छोड़ना नहीं है। वी लुकअप, लुकअप की value Rohit Kumar, comma table array कहां से, ये जाइए यहां पे, यहां से ले लीजिए टेबल एरे, ठीक है, तीनों टेबल एक साथ पास कर दीजिए, ठीक है, फ्रिज कॉमा, फिर क्या मांग रहा है आपसे, कॉलम का इंडेक्स नंबर, यहां चले आएंगे मैच, मैच को क्या चाहिए होगा, लुकअप वैल्यू, अपने टेबल पे जाइए और dashboard पे जाके लुकअप वैल्यू कौन, ये, कॉमा लुकअप एरे कौन, लुकअप एरे कौन, फिर से रॉ डेटा और यहां पे लुकअप एरे में यहां से फ्रिज कॉमा जीरो ब्रैकेट बंद और ब्रैकेट बंद, ऐसे। अब रोहित कुमार का डेटा पॉपुलेट करा लेने के बाद ये भी तो चेक करना है कि इनको टारगेट कितना दिया गया था, जिसमें से इन्होंने कितना अचीव कर लिया। टारगेट देते हैं इक्वल टू ये वाला सेल, ये अपने मन से दे रहा हूं टारगेट में, प्लस ले लिया। चलिए ये इनको मैंने दे दिया टारगेट, ऐसे ये टारगेट दे दिया गया। तो ये इनका टारगेट है जिसमें से इन्होंने इतना अचीव किया है। अब क्या कीजिए, इस डेटा को सेलेक्ट किया, थोड़ा सा बढ़िया डिजाइन कर देते हैं, होम टैब में जाते हैं और सेल स्टाइल में जाइए और यहां से कर दीजिए कोई भी डिजाइन दे दिया। अब क्या करते हैं, एक काम और करते हैं, इसमें इसको सेलेक्ट किया और इंसर्ट में जाते हैं और यहां से लिया चार्ट, ले लिया, इसको रख लेते हैं यहां। और इसको रखने के बाद अब क्या करना है, इस पर राइट क्लिक करना, सेलेक्ट डेटा में चले जाना और यहां से इसको ईयर को यहां से रिमूव नहीं चाहिए हमें, एडिट में जाना और यहां से ये वाला ईयर, नीचे वाला ईयर, ये सिर्फ ईयर, ईयर ले लिया, ओके कर दिया गया, ठीक है, ओके कर दीजिए। साथ के साथ ये जो चार्ट का टाइटल है वो भी तो डायनामिक चाहिए, इक्वल टू, पहले वो सेलेक्ट, इक्वल टू ये रहा नाम, उसके बराबर। अब ये जो टारगेट वाला है हमारा उसको select, right click, change series chart type और यहां जाके इसको किसमें कन्वर्ट कर देंगे, लाइन चार्ट, ओके कर दिया गया। इस तरीके से आप, आपका डेटा आपके सामने है, जो भी आप नाम यहां से सेलेक्ट करेंगे देख लीजिए। तो इस तरीके से देखिए आपने क्या किया, डिपार्टमेंट वाइज एम्प्लॉय का परफॉर्मेंस चेक किया गया, ठीक है। अब ये एम्प्लॉय वाइज हो गया एक तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट इसमें जब और आगे ऐड करेंगे तो हम बात करेंगे डिपार्टमेंट वाइज रिपोर्ट। ये हो गया आज एम्प्लॉय वाइज रिपोर्ट। मुझे लगता है आज के लिए काफी है, ठीक है। इससे ज्यादा डोज आज के लिए नहीं दिया जाएगा, इसको कंटिन्यूएशन में रखते हैं और नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द मिलता हूं इसी सीरीज के कंटिन्यूएशन। ये हमने बहुत छोटा सा काम किया है लेकिन आपकी प्रैक्टिस करने के लिए बहुत सारा हो गया और बहुत जल्द मिलते हैं आपको इसी वीडियो के कंटिन्यूएशन में। Thank you.